भारत में पूजा पार्ट का अपना ही एक महत्व है यहां देवी देवताओं की पूजा के लिए कई प्रकार की सामगरी चढ़ाई जाती है और तुलसी भी उन्हीं में से एक है तुलसी को सबसे पवित्र पौधा माना गया है वहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि एक भगवान ऐसे भी है जिनको दुलसी के पते नहीं चढ़ाई जाते है वो दीवता है भगवान गनेश इसके पीछे के रोचत तथ्य को जानने के लिए पढ़ें यह कहानी एक बार की बात है भगवान गनेश गंगा किनारे तपस्या कर रहे थे उसी दोरान देवी तुलसी अपने शादी की इच्छा मन में ले यात्रा पर निकली यात्रा के दोरान उनकी नजर गंगा किनारे तपस्या करते हुए भगवान गनेश पर पड़ी भगवान गनेश एक सिंहासन पर बैक्ठर कपस्या कर रहे थी, उनके पूरे शरीर पर चंदन लगा था, उन्होंने जेवर पहने थे और खूलों की माला पहनी हुई थी भगवान गनेश को देख देवी तुलसी आतरशित हो गई और उनके सामने शादी का प्रस्ताव रखा देवी तुलसी द्वारा तपस्या भंग होने से भगवान गनेश गुस्से में आ गए और शादी का प्रस्ताव ठुकरा दिया इस बाद से देवी तुलसी को भी गुसा आ गया उन्होंने भगवान गनेश को श्राब दिया कि उनकी दो शादी होगी वो भी उनकी इच्छा के बिना इससे भगवान गनेश और क्रोधित हो गए और उन्होंने भी देवी तुलसी को श्राब दिया कि उनकी शादी किसी असुर से होगी यह सुनकर देवी तुलसी बहुत दुखी होई और उन्हें अपनी गल्ती का एहसास हुआ उन्होंने भगवान गनेश से माफी मांगी भगवान गनेश ने माफी को स्विकार किया और कहा कि श्राप तो वापस नहीं लिया जा सकता है लेकिन तुम भगवान विश्णों और श्री कृष्ण की फ्रिय बनोगी भविश्य में तुम्हें पवित्र पौधे के रूप में पूजा जाएगा लेकिन तुम्हें मेरी पूजा में शामिल नहीं किया जाएगा इसकी कहानी अच्छी लगे तो चानेल को सब्सक्राइब करें और विडियो को लाइक करें